Hello Friends, दोस्तों जैसे कि हम लोग जानते हैं कि रियलमी की तरफ से एक नया फ़ोन लॉन्च हुआ था Realme 7i। वही जगह हमें देखने को मिला था कि टेक्नो की तरफ से Tecno Camon 16 लॉन्च हो गया था। तो दोस्तों जैसा कि हम लोग जानते हैं कि टेक्नो बहुत ही बेहतरीन फ़ोन लॉन्च कर रहा है, काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स हमको देखने को मिल जाते हैं। ये टेक्नो जो है वो कड़ी टक्कर दे रहा है, जैसे रियलमी हो गया, पोको हो गया, शॉमी हो गया। तो दोस्तों आज इसीलिए हम ये रियलमी का 7i और जो Tecno Camon 16 इन दोनों का एक डिटेल कंपेरिजन रिव्यू करने वाले हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपका सारा का सारा डाउट क्लियर हो जाएगा कि आपको इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन लेना चाहिए। तो दोस्तों मैं हूं समीर, आप देख रहे हैं Technology Secrets, बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये दोनों फोन आपको फ्लिपकार्ट पे देखने को मिल जाएंगे और वैसे भी फ्लिपकार्ट की बिग बिलियन डेज सेल चल रही है तो ये ईजिली अवेलेबल है। और साथ साथ अगर आपके पास कोई एसबीआई का क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड है तो उसमें दस परसेंट ऑफ भी हो जाएगा। अब दोस्तों बात करें इसमें वेरिएंट और रेट की, तो रियलमी में आपको दो वेरिएंट देखने को मिल जाएंगे। रैम सेम है, फोर जी बी है, लेकिन इंटरनल मेमोरी एक में चौंसठ जी बी, एक में एक सौ अट्ठाईस जी बी। वही जगह टेक्नो में आपको यहाँ पे चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी इंटरनल वाला ही वेरिएंट आपको देखने को मिल रहा है। वही जगह यहाँ पे आपको रेट का जो कंपेरिजन है वो तो आप देख ही पा रहे हैं। अब दोस्तों बात करें कलर्स की, तो, तो आप तो दोनों में काफ़ी बेहतरीन कलर मिल जाते हैं। दोनों में आपको दो ही कलर देखने को मिलेंगे, एक है फ्यूजन ब्लू और फ्यूजन ग्रीन, ये आपको रियलमी में मिल रहा है, और टेक्नो में आपको क्लाउड वाइट और प्यूरिस ब्लू आपको मिल रहा है। कलर्स और पीछे की डिज़ाइन काफ़ी अच्छी है। अब दोस्तों बात करें इसकी थिकनेस यानी मोटाई की, तो ये जो रियलमी का फ़ोन है काफ़ी पतला भी है और काफ़ी हल्का भी है। एट पॉइंट नाइन एम एम की इसकी मोटाई है और वन एट्टी एट ग्राम का ये इसका इत, इतना भारी फ़ोन है। वही जगह Tecno nine point two M M की इसकी मोटाई है, काफ़ी ज़्यादा है और दो सौ सात ग्राम यानी काफ़ी भारी भी है। अब दोस्तों बात करें इसमें इन द बॉक्स कंटेंट की, यानी कि आपको इन द बॉक्स में कौन कौन सी चीज़ें मिल जाती हैं। आपको दोनों में बैक कवर देखने को मिल जाएगा। रियलमी जो है इसमें आपको अट्ठारह वाट का fast charger in the box मिल जाएगा। वही जगह टेक्नो में आपको सिर्फ दस वाट का ही फास्ट चार्जर मिलेगा। ईयरफोन्स आपको दोनों में देखने को नहीं मिलने वाले। अब दोस्तों बात करें अगर बैटरी की, तो दोनों में आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है, काफ़ी बड़ी बैटरी है। और दोस्तों अगर इसके चार्जिंग टाइम की बात करें तो ये मेरा खुद का अंदाजा है, ये मैं बता देना चाहूँगा, ये कोई मेंशन नहीं था। तो दोस्तों अगर कुछ रियलमी का अगर चार्जिंग टाइम निकाला जाए तो लगभग डेढ़ से दो घंटे के बीच आपका मोबाइल फुल चार्ज हो जाएगा। वही जगह टेक्नो जो है वो आपका तीन घंटे से ऊपर टाइमिंग लेगा चार्ज होने के लिए। अब दोस्तों बात करें अगर इसमें बैक कैमरे की, तो बैक कैमरा जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि काफ़ी अच्छे से में डिज़ाइन किया गया हुआ है। तो इसमें कुछ और मैं बातें बता देना चाहूँगा। तो रियलमी में आपको क्वाड कैमरा यानी कि चार कैमरा सेटअप मिल जाता है एक रेक्टेंगुलर शेप में। वही जगह टेक्नो में आपको तीन कैमरा सेटअप मिलेगा एक स्क्वायर में, लेकिन दिख रहा है कि ये चार कैमरे सेटअप जैसा है, क्योंकि इसका फोर्थ कैमरा जो है वो एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। अब दोस्तों बात करें कुछ फीचर्स की, तो आपको रियलमी में और टेक्नो में दोनों आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का मेन कैमरा आपको देखने को मिल जाएगा, जिसका अपर्चर रियलमी में वन पॉइंट एट है, वही जगह टेक्नो में वन पॉइंट सेवन नाइन आपको मिल जाता है। अल्ट्रा वाइड कैमरा आपको टेक्नो में नहीं मिलेगा, वही जगह Realme 7i में आपको अल्ट्रा वाइड का कैमरा मिल जाएगा आठ मेगापिक्सल का, जिसका अपर्चर एफ टू पॉइंट टू है और एक सौ उन्नीस डिग्री पॉइंट नौ इतना फील्ड ऑफ व्यू यानी कि इतना एरिया ये कवर कर सकता है। अब दोस्तों यहाँ पे माइक्रो डेप्थ आपको दोनों में दो दो मेगापिक्सल मिल जाएंगे, साथ ही एफ टू पॉइंट फोर का अपर्चर आपको सब में मिल जाएगा। अब दोस्तों बात करें कुछ फीचर्स की यानी कि कुछ मोड्स की, तो आपको यहाँ पे सारे के सारे मोड्स लगभग आपको मिल जाते हैं। जैसे रियलमी में आपको एआई यानी artificial intelligence super night mode मिल जाता है, नाइट फिल्टर्स मिल जाते हैं, जैसे कि जो आप नाइट में जो भी फोटो कैप्चर करेंगे उसमें आप फिल्टर्स भी लगा सकते हैं, तो उससे फोटोज़ और बेहतर हो जाएंगी। एच डी आर मोड है, पोर्ट्रेट मोड है। तो और वही जगह टेक्नो में आपको ए आई आई auto focus, A I body shaping मिल जाता है, ये सब सारे के सारे मोड्स आपको मिल जाएंगे। और दोस्तों यहाँ पे अगर वीडियो शूट की बात करें तो रियलमी में आप full H D at the rate thirty F S पे वीडियो शूट कर पाएंगे, वही जगह यहाँ पे टेक्नो में two K quad H D recording आप कर पाएंगे। वही जगह यहाँ पे टेन एस की दोनों में आपको जूम मिल जाती है। और दोस्तों ये चीज़ मुझे टेक्नो की बहुत अच्छी लगी, यहाँ पे पेंटा यानी कि पाँच फ्लैश आपको मिल जाते हैं पीछे की तरफ। वही जगह यहाँ पे रियलमी में आपको सिंगल एलईडी फ्लैश मिलेगा पीछे की तरफ। अब दोस्तों बात करें सेल्फी की, तो जैसे कि दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं कि दोनों का लुक काफ़ी अच्छा दे रखा हो, दोनों में साइड पंच होल टाइप आपको सेल्फी मिल जाती है जो कि सिंगल सेल्फी होगी। अब दोस्तों फीचर्स की बात करें तो आपको दोनों में सोलह मेगापिक्सल की सेल्फी मिल जाती है, लेकिन टेक्नो में आपको Samsung R G B S five K three P nine का आपको सेंसर मिल जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे अगर अपर्चर की बात करें तो रियलमी में आपको टू पॉइंट वन का अपर्चर मिल जाएगा, वही जगह टेक्नो में आपको टू पॉइंट जीरो का अपर्चर मिल जाएगा। वन पॉइंट जीरो माइक्रोमीटर की फोकल लेंथ आपको दोनों में देखने को मिल जाएगी। अब दोस्तों कुछ मोड्स की बात करें, जैसे कि आपको दोनों में सारे के सारे मोड्स मिल जाएंगे, ए आई मिल जाता है, night mode, screen flash, A I beauty मिल जाएगा, H D R portrait mode मिल जाएगा। वही जगह अगर यहाँ पे टेक्नो की बात करें आपको यहाँ पे eye auto focus, A I beauty, A I H D R, तो ये सब मोड्स आपको मिल जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर मैं वीडियो शूट की तो वही पीछे वाले कैमरे के जैसे आप इसमें आगे वाले कैमरे में भी वीडियो शूट कर सकते हैं full H D at thirty F S. वही जगह टेक्नो में आप टू के क्वाड एच डी रिकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे टेक्नो में फिर अगेन एक चीज़ अच्छी दी गई है कि यहाँ पे आपको फ्रंट में भी डुअल फ्लैश देखने को मिल जाते हैं, वही जगह रियलमी में आपको फ्रंट में कोई भी फ्लैश देखने को नहीं मिलने वाला। अब दोस्तों बात करें अगर डिस्प्ले की तो डिस्प्ले का साइज़ काफ़ी बड़ा है, लेकिन टेक्नो को और बड़ा है, सिक्स पॉइंट एट इंच का दे रखा हो, वही जगह रियलमी में आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का ही मिलता है। टाइप में दोनों एच डी प्लस है, रेजोल्यूशन वन, ये जो टेक्नो है इसके रेजोल्यूशन थोड़े ज़्यादा है, one six four zero into seven two zero pixels है। वही जगह रियलमी में आपको one six zero zero into two seven two zero pixels आपको मिल जाते हैं। पी पी आई डेंसिटी दोस्तों यहाँ पे रियलमी की थोड़ी ज़्यादा है, तो आप अगर गेमिंग करते हैं या तो आप कोई मूवी वॉच करेंगे तो थोड़ी सी बेहतर निकल के आएगी रियलमी की। टू सिक्सटी नाइन यहाँ पे दे रखी हुई पी पी आई डेंसिटी। दोस्तों यहाँ पे गोरिल्ला ग्लास की थ्री की प्रोटेक्शन आपको मिल जाती है दोस्तों, लेकिन टेक्नो में कोई चीज़ ये मेंशन नहीं था कि यहाँ पे गोरिल्ला ग्लास थ्री की ही प्रोटेक्शन है, यहाँ पे खाली लिखा हुआ था गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन। तो दोस्तों ये मेरा अंदाजा है कि यहाँ पे गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन होगी। अब दोस्तों यहाँ पे रियलमी में एक चीज़ यहाँ पे अच्छी मिल जाती है डिस्प्ले में कि आपको नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाएगा, plus one twenty hertz touch sampling rate आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों वही जगह यहाँ पे टेक्नो में आपको कोई भी रिफ्रेश रेट नहीं मिलने वाला है, तो आप अगर गेमिंग करते हैं तो रियलमी में स्क्रीन जो है काफ़ी स्मूथ रहेगी। एस्पेक्ट रेशियो तो दो, दोस्तों यहाँ पे आपको रियलमी में आपको ट्वेंटी टू नाइन का मिल जाता है, वही जगह टेक्नो में आपको twenty point five is to nine का आपको मिल जाता है। ब्राइटनेस दोस्तों दोस्तों बहुत अच्छी है फोर एट्टी निट्स की, यानी कि आप अगर धूप में जाते हैं सनलाइट में तो आप अगर अपनी स्क्रीन में कोई काम करेंगे तो आप आसानी से स्क्रीन को देख पाएंगे। और दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे प्रोसेसर की, तो यहाँ पे प्रोसेसर ठीक ठाक दे रखे हुए दोनों में। यहाँ पे सेवन आई में आपको यहाँ मिल जाता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी टू, वही जगह यहाँ पे टेक्नो में आपको मीडियाटेक हीलियो जी सेवेंटी आपको मिल जाता है। वही जगह यहाँ पे अगर रियलमी के प्रोसेसर एफिशिएंट यहाँ पे इसकी बात करें तो यहाँ पे ग्यारह नैनोमीटर पे रन करता है और दोस्तों यहाँ पे बारह नैनोमीटर पे रन करता है। दोस्तों नैनोमीटर जितने कम होते उतना अच्छा होता है। और दोस्तों यहाँ पे सीपीयू की बात करें तो दोनों में ऑक्टा कोर मिल जाता है और यहाँ पे टू पॉइंट जीरो जी मिल जाएगा। जीपीयू में आपको रियलमी में एंड्रियो छः सौ दस मिलेगा और टेक्नो में आपको माली जी फिफ्टी टू आपको मिल जाता है। अब दोस्तों बात करें यहाँ पे सॉफ्टवेयर की, तो यहाँ पे आपको रियलमी का आपको Realme U I one point zero version मिल जाएगा, टेक्नो का आपको हाई ओ एक्स सेवन पॉइंट जीरो मिल जाएगा और दोस्तों दोनों एंड्रॉइड टेन पे रन करते हैं। अब दोस्तों बात करें यहाँ पे कुछ और फीचर्स की, तो यहाँ पे आपको पीछे साइड फिंगरप्रिंट सेंसर दोनों में देखने को मिल जाएगा। Three point five M M audio jack आपको मिल जाएगा, जिससे आप कोई भी नॉर्मल ईयरफोन्स लगा सकते हैं। ब्लूटूथ वर्जन दोनों में एकदम लेटेस्ट है, five point zero N F C आपको दोनों में नहीं मिलने वाली। सिम ट्रे दोस्तों दोनों में हाइब्रिड नहीं है, यानी कि ट्रिपल कार्ड स्लॉट है, यानी कि dual SIM plus memory card आप एक साथ यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ आप दो सौ छप्पन जी बी तक की एक्सटेंड भी कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे जो एक बात है टेक्नो में, यहाँ पे आपको बारह महीने की नहीं तेरह महीने की वारंटी मिलती है, तो वही जगह रियलमी में आपको सिर्फ बारह महीने की ही वारंटी मिलेगी। तो दोस्तों ये हो गया इसका डिटेल रिव्यू। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो ये इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमें सपोर्ट करिए और ये वीडियो अपने दोस्तों तक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अब दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में।